हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल T10 study पर। आज के क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे hemodialysis के बारे में कि hemodialysis है क्या, ठीक है। इससे पहले मैंने पिछला वीडियो में आप लोगों को उत्सर्जन तंत्र के बारे में बताया था, जिसमें मैंने मनुष्य में किस तरीके से उत्सर्जन होता है, उसमें कौन-कौन से अंग भागीदारी लेते हैं, उन सभी के बारे में अच्छे से डिस्कस करा रखा है। यदि आपने उसे नहीं देखा है तो आप उसको देख लें, ताकि हम आज जो भी चीज़ पढ़ाएंगे इस क्लास में वो आपको ईजिली समझ में आए। देखिए, पिछले क्लास में मैंने कहा था उत्सर्जन का मतलब होता है कि हमारे शरीर में जितने भी उपापचयी क्रिया के बाद हानिकारक पदार्थ बनते हैं उनका शरीर से बाहर निष्कासन की प्रक्रिया को ही उत्सर्जन कहते हैं। अब बात आती है कि मान लीजिए कि किसी कारणवश किसी व्यक्ति का किडनी जो है वह काम करना बंद कर दे या क्षतिग्रस्त हो जाए तो क्या होगा, ठीक है। हमने अक्सर सुना होगा कि किसी व्यक्ति का किडनी फेल हो जाता है, ठीक है। फेल होने का मतलब है कि काम करना बंद कर देना, ठीक है। तो जो काम करना बंद कर देता है तब क्या होगा, तो देखिए किडनी अगर काम करना बंद कर दे, क्षतिग्रस्त हो जाए, तो उनके शरीर में जितने भी उत्सर्जी पदार्थ बनते हैं उनका फिल्ट्रेशन नहीं हो पाएगा, क्योंकि हमारे शरीर में ब्लड के माध्यम से सारे चीज़ें सर्कुलेट होती हैं और ब्लड को फिल्ट्रेट करने का काम, शुद्ध करने का काम किडनी करता है। अब किडनी ही खराब हो जाए तो क्या हमारे शरीर में जितने भी नाइट्रोजनी पदार्थ बनते हैं, अपशिष्ट पदार्थ बनते हैं, उसका फिल्ट्रेशन हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। तो उस समय क्या होगा, अगर किडनी खराब है तो उस व्यक्ति की मृत्यु हो सकती है, लेकिन अगर एक खराब है तो दूसरे से काम चलेगा, लेकिन दोनों खराब हो जाए तो क्या होगा, उसकी मृत्यु हो सकती है। लेकिन कुछ ऐसे भी तकनीक है जिसके माध्यम से क्या किया जाता है कि अगर दोनों किडनी काम करना बंद कर दे या क्षतिग्रस्त हो जाए तो उस स्थिति में हम लोग hemodialysis का प्रयोग करते हैं, ठीक है। hemodialysis क्या है, देखिए hemodialysis को हिंदी में अपोहन के नाम से जाना जाता है, ये याद रखिएगा। कभी कभार इंग्लिश एग्जाम में पूछ देता है, अगर hemodialysis ना रहे तो अपोहन वर्ड यूज कर लिया जाएगा। तो hemodialysis क्या है, hemodialysis एक कृत्रिम तरीका है जिसके जिससे क्या किया जाता है, रक्त को शुद्ध करने का काम किया जाता है। अब हम लोग इस वीडियो में जनरली डिस्कस करेंगे कि hemodialysis जब हम लोग कराने जाते हैं या कोई भी मरीज कराने जाता है तो वह वर्क कैसे करता है, काम कैसे करता है और hemodialysis में जो और सारे कंपोनेंट होते हैं उसका स्ट्रक्चर क्या है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। और यदि आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। देखिए ये जो टॉपिक है इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड आपका जितने भी आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम दे रहे हो उसमें भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, या आप बोर्ड का एग्जाम दे रहे हो उसमें भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए मैंने यहाँ पर एक हाथ का सिंबल बनाया है, हाथ का एक पिक बनाया है, जिसमें ये जो मोटी नली है जिसको मैंने ब्लू कलर से इंडिकेट किया है वो है आपका धमनी, ठीक है। और ये जो पतला नली है उसको हमने इंडिकेट किया है सीरा से। आपने जब पढ़ा होगा ट्रांसपोर्ट चैप्टर तो उसमें मैंने बताया था जो धमनी है वह किस प्रकार के ब्लड का सर्कुलेशन कराता है। तो धमनी जो है वह प्योर ब्लड का सर्कुलेशन कराता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड का। और सीरा जो है यह इम्प्योर ब्लड का यानी कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को क्या करता है, सर्कुलेट कराने का काम करता है। अब देखिए, हम जब भी डायलिसिस कराने जाते हैं तो डायलिसिस कराने के लिए एक यंत्र का यूज किया जाता है जो ये है। इसमें क्या होता है, इस यंत्र में जनरली क्या होता है, एक टंकी होता है। ये आपको एक टंकी नज़र आ रहा होगा। इस टंकी को किस नाम से जानते हैं, डायलाइजर के नाम से जानते हैं, ठीक है। सारा काम मेन वर्क जो होता है डायलाइजर में ही होता है, ठीक है। अब क्या होता है कि जब डायलाइजर से देखिए यहाँ पर दबाव मापक यंत्र, प्रतिस्कंदक, ये सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे। अब धमनी में क्या किया जाता है, इस डायलाइजर से जो नली निकलती है उसको चुभो दिया जाता है ताकि ब्लड धमनी के माध्यम से इस डायलाइजर में भेजा जाए, ठीक है। अब जैसे ही इसको धमनी में चुभोया जाएगा तो यहाँ से ब्लड निकल करके आएगा, लेकिन जब ब्लड इस नली में आता है तो ब्लड का जो टेम्परेचर होता है उसको क्या कर दिया जाता है, कम कर दिया जाता है जीरो डिग्री सेल्सियस तक, ठीक है। अब बात आती है कि अगर किसी भी कोई भी लिक्विड है, अगर उसका टेम्परेचर कम कराएंगे तो क्या होगा कि उसका जो अवस्था होता है वह चेंज हो जाता है। अगर मान लीजिए कि यहाँ पर द्रव द्रव की अवस्था में हमारा ब्लड सर्कुलेट करता है बॉडी में, लेकिन जैसे ही डायलाइजर में भेजने के लिए हम लोगों ने ब्लड लिया बॉडी से तो उसको हम लोगों ने ठंडा कर दिया जीरो डिग्री सेल्सियस तक ताकि ख़राब ना हो। अब जीरो डिग्री सेल्सियस पर आएगा तो क्या होगा कि इसकी अवस्था बदल जाएगी, यानी कि सॉलिड स्टेट में आ जाएगा। अब सॉलिड स्टेट में आएगा तो क्या इसका परिवहन होगा, एक जगह से दूसरे जगह तक जाएगा? नहीं जाएगा। क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि कोई भी सॉलिड जो होता है उसके जो कण होते हैं वो काफ़ी नज़दीक होते हैं, काफ़ी क्लोज होते हैं, जिसके कारण वो एक दूसरे के ऊपर फिसल नहीं पाएंगे और बह नहीं पाएंगे। तो क्या किया जाता है, इसमें एक प्रतिस्कंदक का यूज किया जाता है। भले ही जीरो डिग्री सेल्सियस तक ठंडा किया जाता है, लेकिन एक प्रतिस्कंदक का यूज किया जाता है ताकि इसकी जो अवस्था है वह तरल ही रहे, सॉलिड में कन्वर्ट ना हो। ओके, तो क्या होता है, जब यहाँ से ब्लड आता है, ठीक है, तो यहाँ पर आने के बाद यहाँ से पंप किया जाता है। जैसे हमारे शरीर में हार्ट ब्लड को पंप करने का काम करता है, उसी तरीके से यहाँ पर एक्सटर्नल पंप होता है, जिसके वजह से ब्लड को पंप करके कहाँ भेजा जाता है, डायलाइजर में। लेकिन जब पंप किया जाता है तो उस समय, उससे पहले डायलाइजर में भेजने से पहले यहाँ पर दबाव मापा जाता है कि हाँ, जो हम प्रेशर दे रहे हैं वह ठीक है कि नहीं डायलाइजर के लिए, ठीक है, यानी कि यहाँ पर जो फिल्ट्रेट होगा तो उसके लिए प्रेशर सही है या नहीं है, इसीलिए यहाँ पर दबाव मापक यंत्र का यूज किया जाता है। अब जैसे ही हम इसको पंप करेंगे तो यहाँ से ब्लड आएगा डायलाइजर में। डायलाइजर में बहुत सारे लिक्विड भरे होते हैं, ठीक है, अब इस लिक्विड को क्या बोलते हैं, तो इस लिक्विड को बोलते हैं, इस लिक्विड को क्या बोलते हैं, इधर लिख दे रहे हैं, इस लिक्विड को बोलते हैं डायलिसिस फ्लूइड। क्या बोलते हैं, डायलिसिस, डायलिसिस फ्लूइड कहते हैं। ठीक है, फ्लूइड। और इसी में क्या होता है, इसी में एक संरचना लटकी होती है और इस संरचना को हम लोग बोलते हैं क्या, किसकी संरचना, सेलोफेन की संरचना लटकी होती है। जब ब्लड इसमें आता है तो सेलोफेन की जो संरचना होती है यह क्या होता है, सेमी परमेएबल होता है। इसमें बहुत सारे छोटे छोटे छिद्र होते हैं। जब प्रेशर दिया जाता है तो ये जैसे ही यह इसमें आता है, किसमें, डायलाइजर जो टंकी है इसमें आता है, तो डायलाइजर में जो सेलोफोन की संरचना लटकी होती है उसमें ब्लड पर पंप करके प्रेशर डाला जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, जितने भी उसमें अपशिष्ट पदार्थ होते हैं इस सेलोफेन की संरचना का जो छिद्र होता है उसके माध्यम से डायलिसिस फ्लूइड में आ जाता है। और जैसे ही अशुद्धि डायलिसिस फ्लूइड में आ गई तो इस सेलोफेन में बचा सिर्फ शुद्ध रक्त, फिर सॉरी हाँ शुद्ध रक्त, फिर क्या होगा, ये आगे सर्कुलेट होगा और फिर से शरीर सीरा के माध्यम से शरीर में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि ये समझ में आ गया होगा। एक बार रिकॉल कर लेते हैं। होता क्या है कि जब भी हम लोग डायलिसिस कराने के लिए जाते हैं, अपोहन कराने के लिए जाते हैं, तो एक मशीन का यूज किया जाता है और उस मशीन को क्या बोलते हैं, डायलिसिस मशीन बोलते हैं। ठीक है, डायलिसिस मशीन में क्या होता है, एक टंकी होती है जिसको क्या बोलते हैं, डायलाइजर बोलते हैं। टंकी में बहुत सारा लिक्विड भरा होता है और इस लिक्विड को डायलिसिस फ्लूइड के नाम से जानते हैं। ठीक है, और इसी डायलिसिस फ्लूइड में एक सेलोफेन नामक संरचना लटकी होती है। ठीक है, जो क्या होता है, अर्धपारगम्य होता है। जब भी ब्लड धमनी के माध्यम से आता है तो यहाँ पर पंप किया जाता है। पंप करने के बाद क्या होता है, ये कहाँ आता है, डायलिसिस फ्लूइड में आता है, डायलाइजर में आता है, डायलाइजर में आता है और जिसके बाद यहाँ पर से अशुद्धि छन करके डायलिसिस फ्लूइड में चला जाता है और ब्लड प्योर हो जाता है। और प्योर होने के बाद फिर से यहाँ से क्या होता है, इसके माध्यम से पंप कर दिया जाता है। यहाँ पर एक और स्ट्रक्चर होता है पंप का, ठीक है, यहाँ से इसको पंप कर दिया जाता है और ये फिर से शरीर के सभी अंगों में ट्रांसफ़र हो जाता है। ओके, तो उम्मीद करते हैं कि ये पॉइंट आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। एग्जाम में पूछे जाते हैं, पाँच नंबर वाले में ये क्वेश्चन पूछा जाता है अक्सर। ठीक है, तो इसको आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा। तो उम्मीद करते हैं कि सारा पॉइंट समझ में आ गया होगा। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।